सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों यदि आपका indian bank में अकाउंट है और आप neft के ज़रिए या फिर rtgs के ज़रिए पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको जो है ये indian bank का neft और rtgs का ये वाला फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आए वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, indian bank डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पैन नंबर, यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप इधर आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं टू द ब्रांच मैनेजर, आपने indian bank के जिस ब्रांच में आपने अकाउंट खुलवाया है उस ब्रांच का यहाँ आप नेम लिख देंगे। इसके बाद आप इधर आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं please remit through NEFT and RTGS। यदि आप दो लाख रुपए से कम पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप neft पे टिक करेंगे। जैसे कि मैं पचास हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर रहा हूँ इसलिए मैं, अ, neft पे टिक कर रहा हूँ। यदि आप दो लाख रुपए से ज़्यादा पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको rtgs पे टिक करना होगा, और यदि आप दो लाख से कम पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको neft पे टिक करना होगा। इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे, आप जितना अमाउंट पैसे ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं उस अमाउंट को आप लिख देंगे। उसके बाद आप जितना अमाउंट आप ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं उस अमाउंट को जो है वर्ड्स में यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं as per detail given below. आप ये जो पैसे ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं किसके ज़रिए कराएंगे। यदि आप कैश के ज़रिए कराएंगे तो कैश पे टिक करेंगे, चेक के ज़रिए करवाना चाहते हैं तो चेक करेंगे। मैं चेक के ज़रिए करवाना चाहता हूँ इसलिए मैंने चेक पे टिक किया है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिटेल ऑफ एप्लीकेंट रेमिटर। यहाँ पर जो है आपको अपनी जानकारी देनी है। अकाउंट नंबर, यहाँ जो है आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। यदि आप चेक दे रहे हैं तो यहाँ जो है आपको अपने चेक का चेक नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं रेमिटर्स नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम लिख देना है। एड्रेस, यहाँ जो है आपको अपना एड्रेस लिख देना है। एड्रेस लिख देने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं मोबाइल, यहाँ जो है आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिटेल ऑफ बेनिफिशियरी, आप जिसको पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसकी जानकारी यहाँ देनी होती है। बेनिफिशरीज नेम, जिसको आप पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो उसका नेम यहाँ आपको लिख देना है। अकाउंट नंबर, आप जिसको पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो उसका अकाउंट नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा।
फिर आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं रिकन्फर्म अकाउंट नंबर, आप जिसको पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो उसका अकाउंट नंबर यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं बैंक नेम, आप जिसको पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो उसका किस बैंक में अकाउंट है उस बैंक का नेम यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं I F S C code, आप जिसको पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो उस जिस बैंक में आप उसको ट्रांसफ़र करवाने वाले हो पैसे उससे I F S C code ले लीजिएगा, जिससे आप जिसके बैंक में पैसे आप ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं उससे I F S C code ले लीजिएगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं ब्रांच एड्रेस, आप जिस बैंक में उसके पैसे ट्रांसफ़र करवा रहे हो उसका ब्रांच एड्रेस भी यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन, आपको इस टर्म्स और कंडीशंस को पढ़ लेना है। टर्म्स और कंडीशंस को पढ़ लेने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ भी लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिक्लेरेशन, आपको इन डिक्लेरेशंस को भी ज़रूर पढ़ लेना है। डिक्लेरेशंस को पढ़ लेने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं कस्टमर सिग्नेचर, यहाँ जो है आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं सिग्नेचर, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने हैं। नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। इसके बाद जब आप ये नीचे आएंगे तो ये जो नीचे का कॉलम है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें आप भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना होता है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।